कि आपको दोस्तो एक ऐसा whiteboard software चाहिए जहाँ पर आप chemistry experiments अलग-अलग instruments को, equipments को यूज करते हुए सिखा सको या फिर similarly physics के experiments आप अलग-अलग equipments यूज करते हुए सिखा सको या फिर आपको maths पढ़ाना है online जहाँ पर mathematical functions आपको पढ़ाना है या geometric constructions आपको पढ़ाना है तो द सारे function और इस तरह के कई सारे functions आपको by default मिल जाते है तो चलिए फिर बिना कोई समय गवाए शुरू करते है तो देखिए दोस्तो teach infinity to नाम का software है whiteboard software है जिसके वारे में हमने last week भी एक वीडियो देखा था अब अगर आपने उसके basics नहीं देखे होंगे तो वो वीडियो सब सबसे पहले आप देख लीचिए उपर i section में उसके link आ रही है अब चलिए सबसे पहले ये grey जो background है इसे मैं change कर लेता हूं क्योंकि ये इतना अच्छा नहीं लग रहा है मुझे तो यहाँ पर देखिए slide effects में या फिर color में जाना है और pure white मैंने select कर लिना है और मैंने इसे कर करेंगे सबसे पहला होगा हमारा chemistry फिर physics फिर mathematics तो जिनको सिर्फ chemistry चाहिए वह अभी continuous देख लिए वीडियो और जिनको physics चाहिए physics के लिए भी अलग दिया हुआ है और maths के लिए भी अलग दिया हुआ है and finally मैं बताऊंगा कि किस तरीके से इस software को use करते हुए आप screen भी record कर सक सकते हो आपकी यह whiteboard की तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले chemistry किस तरीके से select करना है तो यहाँ पर देखिए एकदम corner में menu दिया हुआ आपको नीचे उसे click करना है subject बजाना है और chemistry select कर लेना है immediately देखिए यहाँ पर chemistry आगया है अब chemistry पर मैं click करता हूँ देखिए यह यहाँ पर मुझे चार चीज़े मिलती है एक chemical equipment मिलते है experiments सिखाने के लिए जो आज का वीडियो का topic है कि online experiments आप किस तरीके से सिखा सकते हो animations को use करते हुए या फिर basically instruments को ready made किस तरीके से use कर सकते हो यहाँ पर chemical containers दिये हुए है उसके बाद chemical symbols है और other है चलिए chemical equipment देखते है त experiments change भी कर सकते हो तो यह experiment पढ़ाते हुए आप बता सकते हो कि किसका weight जादा है या कम है या chemistry में उसके बाद मान लीजे आपको यहाँ पर यह cylinder भी मिल जाता है इस तरीके का size भी आप इस तरीके से बढ़ा सकते हो और यहाँ पर जो usual options है आपको वही मिलते है तो यह आपको way मिल जाते हैं मतलब वजन के तो यहाँ पर देखिए मैंने एक रख दिया और उसके बाद मान लीजे मैंने और दो select कर लिया या इसी को select करते हुए यहाँ पर इसे मैंने copy कर लिया और फिर यहाँ पर paste कर दिया ठीक है तो दो बन गए वापी से paste कर दिया वापी से एक आ गय उसके बाद मैं यहां से इस तरीके से यह वाला भी उस कर सकता हूं तो देखिए मैं यहां पर इस liquid का level भी कम या जादा कर सकता हूं और यह जो container है इसे open भी कर सकता हूं इसे fire भी कर सकता हूं, close भी कर सकता हूं देखिए यह जो burner आपको मिल रहा है, यह container जो आपको मिल रहा है, इसे मैं open भी कर सकता हूँ, fire भी कर सकता हूँ और close भी कर सकता हूँ इस तरीके से, तो experiments में अलग-अलग stages पे आपको क्या होना है actual में, तो यह fuel आपका जो burn हो रहा है, वो किस तरीके से burn होना है, यह भी आप यहाँ पर clearly demonstrate कर सकते हो, इस apparatus को, इस animation को यूज़ करते हुए, आपको सिर्फ flame चाहिए तो देखिए इस तरीके कि आपको सिर्फ flame भी मिल सकती है, flame का thermometer के length भी आप कम या जादा इस तरीके से कर सकते हो यहाँ पर, उसके बाद इस तरीके के बहुत सारे apparatus आपको मिलते है, कि जहाँ पर आप level चेंज कर सकते हो इस तरीके से, या फिर width चेंज कर सकते हो, या फिर length चेंज कर सकते हो, या फिर ये देखिए, gas color आप चेंज कर सकत कमेंट सेक्चन में मुझे पूछा था किसी ने कि ये नोटिफिकेशन क्यूं आता है प्लीज कनेक्ट तुद एक्वप्मेंट तो दोस्तों यह जो सॉफ्ट्वर मैं आपको बता रहा हूं यह एक्च्वल में एक स्मार्ट बोड का सॉफ्ट्वर है इस कारण से यह PC पर इस कर देना है और इसका टेंचन लेने की ज़रूद बिलकुल भी नहीं है देखिए इस तरीके से रेड लिक्विड बर लिया है और इस तरीके के सारे अपैरेटस आपको यहां पर मिलते है देखिए यह सारे अपैरेटस आपको यहां पर मिलते है लिक्विड का कलर आप यहां absolutely free, इस तरीके के wages use कर सकते हो, इस तरीके के bowles use कर सकते हो, इसे बढ़ा या चोटा कर सकते हो, इसे with liquid कर सकते हो, liquid color यहाँ से change कर सकते हो, liquid का यहाँ पर मातरा कम या जादा कर सकते हो, तो इससे क्या होगा, कि आप अगर इसको rotate कर दोगे, तो देखी इस तरीके से यह नजर आ अब ये सारी की सारे जो equipment है ये आप experiment कर सकते हो इनके साथ ये बहुत simple है और आपको experiments को explain करने के लिए बहुत ज्यादा कारगर है बहुत काम आएंगे क्योंकि इनके साथ एक inbuilt type of animation भी आपको मिलता है उसके बाद देखे इतने सारे टाइप के अलग-अलग containers आपको मिलते हैं अब इसको मैं rotate कर देता हूँ तो देखिए liquid इस तरीके से यहां से आ गया अब इसके बाद गिरना start होगा तो इस तरीके से आप container कोगी इस तरीके से move करते हुए दिखा सकते हो आपके students को so that आपके experiments बहुत ज़्यादा interesting हो जाए पढ़ाने के लिए chemical symbols में यहां पर देखिए आप मानलीजिए आप यह बेंजन रिंग मैंने ले ली अब यह बेंजन रिंग को मैं change भी कर सकता हूँ दोस्तों यहां पर देखिए type कौन सा है बेंजन रिंग का मेरे तो यहां पर जो इसको duplicate कर लेंगे हम लोग देखिए इस तरीके से हमने 3 drops भी बना लिये experiments पढ़ाने के लिए दोस्तों यह चीज़े जो है चोटी चोटी यह आपको बहुत काम आती है उसके बाद आप इस तरीके से bubbles भी बना सकते हो मानलीजिए आप कोई container में इस तरीके bubbles भरना चाते हो त इसमें से fumes निकल रही है ऐसा वाला feeling आएगा इसमें से तो यह सारी की सारी चीज़े आप कर सकते हो दोस्तों तो यह chemistry के experiments पढ़ाने के लिए बहुत काम की चीज़ है चलिए अब मैं यहाँ पर इसे clear करता हूँ और इसे add करता हूँ दूसरी slide पर हम आ गए फिर से इसको भ electromagnetism है optics है और उसके बाद electrical legend है अब mechanics में देखिए आपको fan मिल जाता है इसका कोई भी animation आपको नहीं मिलता piston मिलता है तो देखिए piston में आप यह इसको move कर सकते हो इस तरीके से इसकी length कम या जादा कर सकते हो या इसकी भी पिस्टन को भी छोटा या बड़ा कर सकते हो बड़े हाराम से इस तरीके से दिखा सकते हो piston को और इसके आगे पुरा mechanism आप explain भी कर सकते हो आपके students को उसके बा तो देखिए अब 5-4 का reaction मैं यहां से बता सकता हूं कि 5-4 इस object पैक्ट कर रहा है, इस point पैक्ट कर रहा है, तो यह सारी चीजे मैं यहां से explain कर सकता हूं, बड़े ही आसानी से एनिमेशन करते हुए, या फिर मुझे मानली जी आपको यह denotion करना है, mark करना है, तो देखिए, इ 24 मैंने कर दिया, तो यह 24 मार्क हो गया है यहां पर, तो इस थरीके की चीजे भी आप यहां से labeling में कर सकते हो, उसके बड़ आपको यहां पर मिलती है, spring भी आप यहां से use कर सकते हो, line color भी आप यहां से change कर सकते हो, for example, मुझे red spring चाहिए, red spring मैंने ले ली, उसके बात मानली यह पर भी आप यहां से बड़े ही आराम से explain कर सकते हो, देखिए वर्नियर कैली पर मैं measure कर सकता हूं, यहां से छोटा या बड़ा या इस तरीके से measurement आप यहां पर explain कर सकता हूं, students को कि किस तरीके सी experiment होना है, तो यह भी बहुत interesting चीज है दोस्तों, उसके बाद यहां पर यह balance है आपका wedge वाला, तो यहां पर देखिए इससे आप यह नीचे कर सकते हो, इस तरीके से और explain कर सकते हो, पूरा का पूरा आपका experiment, और इस तरीके के mechanics में आपको कई सारी चीजे मिल जाती है, जैसा यह भी आपको scale मिल रही है, यहां से भी आप यह आप यह नीचे जा सकते है, तो bulb को आप on-off भी कर सकते हो, देखिए मैं light कर दिया bulb को, तो bulb चलो हो गया, एक्स्टेमिश कर रहे है, बंद हो गया, तो इस तरीके से bulb को on-off भी आप कर सकते हो, बड़े ही आराम से, तो यह काफी सारे instruments आपको मिल जाता है, electrical में, देखिए यह wire भी मिल जाती है, तो wire आप अलग-अलग points को connect कर सकते हो, देखिए यह point को connect करके, फिर मैंने wire को यहाँ पर emitter में दाल दिया, plus पर, इस तरीके के experiments भी आप यहाँ से बड़े ही आराम से explain कर सकते हो, और उनका flow किस तरीके से चाहिए, इस तरीके से आप curve भी manage कर सकते हो, तो wire connect करके मैंने बता दिय 진행 करके किस तरीके से experiment होना है, तो कितना voltage आएगा, तो voltage की line भी मैं यहाँ से move कर सकता हो, तो यहाँ पर देखिए, मैंने voltage बड़ा दिया, voltage बड़ा दिया, voltage कम कर दिया, तो इस तरीके की चीज़े भी आप यहाँ पर बड़ ही आराम से आपके, voltmeter के साथ भी, सारी, m meter के कर सकते हो, optics में भी देखिए, आपको पिछले lecture में भी पिछले session में भी इसी same software में मैंने बताया था कि आपका candle में मिल जाता है, जिस candle को आप light या burn कर सकते हो, देखिए, light कर दिया, extremist कर दिया, light कर दिया, तो इसको light रखेंगे, उसके बाद आपको lenses मिल जाते है, उनकी focus, focal lens आप change कर सकते हो, उसके बाद ये जो basic nomenclature वाले science है, देखिए, earthing वाला sign है, battery वाला sign है, तो ये सारे के सारे science आपको मिल जाते है यहाँ पर, और इसको assets आपके circuits में यूज कर सकते हो, तो ये हो गया दोस्तों, आपके physics को पढ़ाने के तरीके, और physics को experiments पढ़ाने के देख लिए थे, अब देखिए, ये वाला जो tool है, ये actual में क्या है, तो ये आपका highlight करता है section, कि आपको क्या highlight करना है, क्या size है आपकी, या फिर curtain, आप curtain भी रख सकते हो, तो curtain को आप open या close भी कर सकते हो, इस तरीके से, तो मैं भी कर देता हूं इसे close, अब ये हो गया highlight करन भी आप highlight करने के लिए उसकर सकते हो, उसके बाद आपको keypad अगर उसकरना है, तो इस तरीके से keyboard अगर दबा देते हो, तो आपका by default जो भी keypad उसकरते हो, windows वाला वो open हो जाएगा, calculator भी आपको यहाँ पर चाहिए, तो calculator अगर क्लिक कर दोगे, तो windows का calculator आपको यहाँ पर open ह जाएगा, by default यह open हो जाता है, timer भी आपको यहाँ पर मिलता है, देखिए इस तरीके से आप timer दिखा सकते हो, अब इसमें कई सारे type के timer है, यह घड़ी दिखा रही है, अब यह हो गया stopwatch, उसके बाद यह हो गया आपका timer, तो देखिए timer को start कर देंगे, तो देखिए यह reverse मे आप कर सकते हो, तो मैंने close कर दिया उसे, अब यहाँ पर देखिए timer के बाद, यहाँ पर आपको recording के option मिलते है, screen capture के options मिलते है, तो screen capture के लिए देखिए insert to current slide या फिर insert to new slide या फिर save as, तो यह screen capture आपको किस type का चाहिए, तो सबसे पहले मालीची आपको यह चाहिए कि full screen हो ज particular area इस तरीके से मुझे record करना है, तो वो भी मैं यहाँ से कर सकता हूँ, तो इस तरीके से screen capture आप यहाँ से बड़े ही आराम से कर सकते हो, कोई भी region और उसकी image आप save कर सकते हो, यहाँ पर save as कर सकते हो, चलिए वैसे कर देता हूँ close, उसके बाद देखिए all tools में आपको क्या record वाला button मिलता है, तो record वाले button में देखिए आपको क्या record करना है, तो default record करना है, तो आप यह कर सकते हो, या फिर अकर आपको आपका webcam यूज़ करना है, तो आप वो भी कर सकते हो, और उसको recording start कर सकते हो, अभी के लिए मैं करता हूँ इसे close, क्योंकि मुझे recording नहीं करने हो, तो वहां से भी आप directly recording कर सकते हो उसके बाद दोस्तों ये भी recording वाला ही feature है बट इसमें आपका webcam open हो जाएगा तो अभी के लिए मुझे मेरा webcam open नहीं करना है तो इसलिए मैं webcam open नहीं कर रहा हूँ उसके बाद यहाँ पर देखिए मैं एक नई slide insert कर लेता हूँ यहाँ पर उसका भी color हम कर लेंगे white चलिए natural option देखते है यह होगे हमारा cubes वाला तो यहाँ पर देखिए 3D tools मुझे मिलते है तो 3D shapes मैं यहाँ पर बड़े ही आराम से बना सकता हूँ और उन्हें पढ़ा सकता हूँ इस तरीके से घुमाते हुए इसका front view, left view, top view ठीक है इसको fill भी हम कर सकते है अलग-अलग colors के साथ देखिए cylinder देखिए इसका front view देखिए rectangular नजर आता है left view भी rectangular, top view circle तो यह आप engineering subjects पढ़ाने के लिए भी यूज कर सकते हो इसे या फिर इस तरीके से 3D diagram भी आपकी बता सकते हो आपके students को अब उसी के साथ आपको यह solid बनाते भी आता है solid जैसा ही आप बना देते हो इसको वैसा ही आप देखिए इसमें colors को fill कर सकते हो तो देखिए इस तरीके से मैंने इसे orange कर दिया तो यह आप select कर सकते हो कभी भी आपके हिसाब से अलग-अलग directions में अलग-अलग colors भी आप दे सकते हो इस तरीके से उसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने cone add कर लिया for example तो देखिए यह cone add हो गया या फिर देखिए यह prism भी add कर सकता हूँ मैं और prism को explain भी कर सकता हूँ तो यह सारे काम बड़े ही आराम से आप यहाँ पर कर सकते हो या solid बना सकते हो तो यह भी option आपको यहाँ पर मिल जाते है tools में उसके बाद यहाँ से आप flow charts भी create कर सकते हो दोस्तों अब यहाँ पर देखिए main topic branch topic और आप यहाँपर देखिए जैसा ही मैं branch topics के यह arrow पर क्लिक कर देता हूं में वैसे in शारे उसके अंदर चले गए अब जैसे ही मैं इस पे करता हूं तो दो सब्टॉपिक निकले और एक सब्टॉपिक के फिर यहां पर तीन सब्टॉपिक और इसके तीन सब्टाफेक्स निकले तो इस तरीके से explain करने के लिए भी बहुत आसान हो जाता है और अगर मुझे यहां पर कुछ बढ़ाना है तो यहां पर देखिए यहां पर जाना है और सरफ यहां पर प्लेस कर देना है तो देखिए यहां पर एक ब्रांच बढ़ गई अब वापिस से अगर मुझे ब्रांच बढ़ानी है तो यहां पर देखिए इस तरीके से मैंने ब्रांच बढ़ा ली तो देखिए यहां पर एक बढ़ गया तो इस तरीके से आप काफी सारे इस तरीके से फ्लोचार्ट बना सकते हो मानलीच अब मुझे इसके भी आगे कु अब देखिए मैंने कर दिया इसे save अब ये card बन गया है अब मैंने इसे कर दिया insert अब question क्या आ रहा है how to learn online और जैसा ही मैं expectly करता हूँ देखिए बाठिया question का answer reveal होता है इस तरीके से भी आप online आपके students को पढ़ा सकते हो और number of cards आप कितने भी दाल सकते हो जैसा मैंने एक बनाया बापीस एक बना सकता हूँ यहाँ पर for example देखिए मैंने इस insert कर दिया यह blank है तो मैंने यह बना लिया अब इसे कुछ edit करना है तो edit भी कर सकता हूँ य आपको इस software के additional features भी समझ में आ रहे है अब काफी दोगों ने मुझे यह पूछा है कि इसको save किस तरीक से करना है तो यहाँ पर देखिए menu में जाना है menu में जाने के बाद यहाँ पर file को save as कर सकते हो या फिर export कर सकते हो यह project as आप save कर सकते हो या फिर इसको export कर सकते हो export पर काफी लोगों ने मुझे सवाल पूछा था इसलिए मैंने आज यह भी explain कर दिया है और इसको print भी कर सकते हो तो print as PDF भी आप यहाँ से कर सकते हो अब यहाँ पर math के functions भी हम देख लेते हैं तो चलिए मैं फिर से एक slide add कर लेता हूं और इसे कर देता हूं delete अब यह card को delete करने अब फिर से हम color को change करेंगे इसको कर लेंगे white अब चलिए चलते है math के उपर तो चलिए math में चलना है तो आप by default यहाँ पर पढ़ाते वक्त angle set कर सकते हो अगर आपको angle show नहीं करना है तो आप यहाँ पर click कर दो कि don't show angle तो show नहीं होगा यह काम आप कर सकते हो यह इस तरीके की चीज़े आप यहाँ से कर सकते हो यहाँ पर functional graphs भी आप add कर सकते हो देखिए यह functional graph एक बना अब मै यहाँ पर देखिए मैं यह graph की line को zoom in zoom out कर सकता हूं या इस तरीके से इसको भी बढ़ा या चोटा कर सकता हूं यह एक हो गया दुसरा यहाँ पर property editor भी दिया हुआ है मान लीजिए यहाँ पर x by 2 मैंने कर दिया तो देखिए यह arrow यह पूरा का पूरा graph change हो गया यहाँ पर property यह waveform उस हिसाब से बना लेता है जो property आप दालते हो उसको ठीक है और क्या step आपको चाहिए वो भी आप यहाँ पर दे सकते हो mark distance of radiance भी आप कर सकते हो या hide axis भी आप कर सकते हो तो यह सबसे important feature है दोस्तों इसका similarly यह आपको इसमें भी मिलता है और ellipse में भी आपको मिलता है तो maths के functions भी आप higher end की इस तरीके से पढ़ा सकते हो online तो आशाकरतों दोस्तों कि आपको आज का tutorial बहुत interesting लगा अगर कोई भी डाउट है तो comment section में comment करके पूछेएगा ज़रूर और अगर अभी तक आपने हमारे चानल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe कीजिए, share कीजिए, like कीजिए और bell icon को press करना न भूलिएगा, so that इस तरीके की informative videos आप तो हमेशा पहुच जाया करे, thank you